हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं bholi और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। तो मूली तो आपने काट करके बहुत सारे तरीकों तरीके से खाया होगा salad के रूप में, तो आज चलिए उसी का हम रायता बनाते हैं। आप इसे रायता या salad जो भी बोलना चाहें बोल सकते हैं और ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। अगर मूली हम ऐसे ही खाते हैं तो वो थोड़ी सी तीखी होती है कई बार, तो खा नहीं सकते बहुत सारे लोग। तो इस तरह से आप बना करके देखिए, सभी को बहुत पसंद आएगी घर में। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो मूली लिया है और इसे सबसे पहले अच्छे से धो करके छील लेती हूँ। और यहाँ पर दो टमाटर लिया है मैंने, दो हरी मिर्च है। मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मूली को हम इस तरह का एक ग्रेटर लेंगे और इसमें कद्दूकस कर लेंगे। एकदम बारीक वाली जो होती है कद्दूकस, उससे नहीं करेंगे हम, नहीं तो इसका पेस्ट बन जाएगा। तो ये जो मोटे छेद वाली होती है ना कद्दूकस करने वाली ग्रेटर, उसी से हम ग्रेट कर लेंगे इसे। तो देखिए मूली को मैंने ग्रेट कर लिया है। और टमाटर को बारीक बारीक काट लेंगे। इस तरह का चॉपर है मेरे पास, तो मैं इसमें चॉप कर लेती हूँ। तो बहुत बारीक बारीक काटेंगे हम टमाटर को। और यहाँ पर मेरे पास हरी प्याज है, तो अभी ठंड के मौसम में तो बहुत आते हैं मार्केट में ये, तो मैंने इसी का यूज़ किया यहाँ पर। दो तीन प्याज है यहाँ पर हरे वाले, और उसकी थोड़ी सी पत्तियाँ भी ले ली है मैंने। धनिया पत्ती आप ऊपर से डाल सकते हैं, मेरे पास धनिया पत्ती नहीं है इसलिए मैंने ये वाला प्याज लिया है, हरा वाला। तो सारी चीज़ों को अच्छे से बारीक बारीक हमें काट लेना है। उसके बाद ये लगभग एक कप जितनी ताज़ी दही है। दही में हम सारी सारे कटे हुए सब्जियां जो है मूली और टमाटर, प्याज सभी को डाल देंगे। अब इसमें काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और काला नमक डालेंगे, थोड़ा सा रेगुलर नमक भी डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार। जीरा का पाउडर भी आप डाल सकते हैं है तो। और मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को अच्छे से। यहाँ पर आप डालना चाहते हैं तो पिसी हुई लाल मिर्च भी डाल सकते हैं ऊपर से। बस मिक्स कीजिए और बन गई, पाँच मिनट भी नहीं लगता इसे बनाने में। तो देखिए बहुत आसान है ये बनाने में और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करके देखिए। आपको recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइए। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।